कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने कूड़े के ढेर में मिले बेलेट पेपर प्रकरण के मद्देनजर प्रदेश चुनाव आयोग द्वारा निष्पक्ष पंचायत चुनाव संपन्न करवाने पर सवाल उठाते हुए कहा कि उक्त घटना ने पंचायत चुनावों में धांधली होने की शंकाओं को सही साबित किया है तथा चुनाव आयोग ने सरकार की कठपुतली की तरह काम करते हुए सरकारी तंत्र को भाजपा की सहायता करने की खुली छूट दी, जिसकी वजह से कई स्थानों पर जनादेश को पलटने का कार्य हुआ। कांग्रेस प्रवक्ता ने सरकार के जनमंच कार्यक्रमों पर भी टिप्पणी करते हुए कहा कि इन कार्यक्रमों के माध्यम से जनता को बेवकूफ़ बनाकर मंत्री राजनीतिक ड्रामेबाजी को अंजाम दे रहे हैं। समस्याओं का समाधान करने के बजाय शिकायत करने वालों को धक्के मारकर निकाला जा रहा है और जो कार्य साधारणतः जिलाधीश, एसडीएम तथा तहसीलदार स्तर पर प्रशासन जनता के द्वारा कार्यक्रमों के माध्यम से पूर्व में होते रहे हैं, उनको मंत्रियों का मंच सजाकर राजनीतिक हित साधने की कोशिश की जा रही है। प्रेम कौशल ने हमीरपुर के झगरियानी में आयोजित जनमंच कार्यक्रम के दौरान एक शिकायतकर्ता बुज़ुर्ग के साथ की गई बदसलूकी के लिए सरकार से माफ़ी मांगने की मांग की।
सोलन ज़िला के धर्मपुर में कचरे के ढेर में जिस प्रकार से बेलेट पेपर मिले हैं, उससे हिमाचल प्रदेश के अंदर हाल ही में संपन्न पंचायती राज संस्थाओं के जो चुनाव हैं, उसमें धांधली की जो शंकाएँ और आरोप हैं, वो सही साबित होते हैं। और हिमाचल प्रदेश का चुनाव आयोग प्रदेश के अंदर निष्पक्ष चुनाव कराने में विफल रहा है, असफल रहा है, तथा चुनाव संपन्न कराने में शामिल जो सरकारी मशीनरी थी, उसको चुनाव आयोग ने खुली छूट दी कि वो भारतीय जनता पार्टी की मदद इन चुनावों में करे। इसी प्रकार सरकार के द्वारा विभिन्न जिलों में आयोजित जनमंच जो है, वो एक राजनीतिक ड्रामेबाजी का माध्यम बन के रह गए हैं। वो काम पूर्व में जो जिलाधीश, एसडीएम, तहसीलदार, जनता के द्वार प्रशासन या प्रशासन जनता के द्वार कार्यक्रमों के माध्यम से करते थे, उन्हीं कामों को लेकर आज प्रदेश के मंत्री मंच सजाकर एक राजनीतिक ड्रामेबाजी को अंजाम देने का काम कर रहे हैं। और हमीरपुर ज़िला में आयोजित झगड़ियानी स्थान पर जनमंच के दौरान एक बुज़ुर्ग के साथ अपनी समस्या को रखने के लिए जिस तरीके से बदसलूकी की गई, उनको धक्के मारे गए, मंच से उतारा गया, वो न केवल दुर्भाग्यपूर्ण है, अपितु सरकार का जो जनमंच का ये ड्रामा है, जिसके माध्यम से राजनीतिक खेल खेलने की कोशिश की जा रही है, उसको भी उजागर करता है।
कल के जनमंच में उपस्थित मंत्री और सरकार से कांग्रेस पार्टी मांग करती है कि जिन बुजुर्ग के साथ, उम्र दराज व्यक्ति के साथ पुलिस के लोगों ने धक्केशाही की, धक्के मारकर उनको मंच से उतारा गया, बाहर निकाला गया, इस प्रकरण के लिए मंत्री और सरकार क्षमा याचना करें।
पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।